अब भी है Green Arrow को S13 Pro एक wireless mic भाई ये audio भी आपको इसी mic से मिलने वाली है इसकी pricing आपको Amazon मिलता है जिसे 25 फिनिट के लेकिन अभी चल रही है sale Amazon के ओपर तो आपको around 23 फिनिट के आसपास देखने को मिल जाएगा अब क्या ये mic इस pricing में वर्थ इट है कि नहीं ओडियो तो आप सुने रहे हैं और फिटर्स के बारे में बात करते हैं करते हैं इसको unbox सो करते हैं इसको unbox guys माइक के ओपर ये आपको Green Arrow and S13 Pro की branding देखने को मिलती है माइक को निकालते हैं बात हो guys अन्बोक्स करते हैं मैं first thing मिलती है वो है इसका warranty card जहां से आप इसकी warranty claim कर सकते हो भाई उसके whatsapp number और email ID में mail डाल कर and second thing मिलती है हमें यहाँ पर हमारा mic case जो कि यहाँ पूरा एक wrapper में wrap है guys बाहर निकालते हैं भाई यहाँ पर na Green Arrow की branding हमारे case के ओपर मिलती है साथ में guys हम मिलते हैं यहाँ पर दो mics and हमारा एक receiver जो कि आप type C अपने android में connect कर सकते हो साथ में guys हमारे apple वाले भाईयों के लिए न हमें यहाँ पर converter मिलता है जो कि lightning converter उसके साथ हम यहाँ पर iPhone में भी इस mic को use कर सकते हैं android and iPhone दोनों के लिए होने वाला है यह अब मिलती है हमें यहाँ पर na हमारी एक cable जिसका case और हम यहाँ पर दोनों ही हमारे mic एक साथ charge कर सकते है type A to type C की हमें cable लिखने को मिलती है and last मिलती है यहाँ पर इसकी user manual well इसके case की बात करूं तो काफी aggressive look देता है हमें काफी बढ़िया build quality साथ में जो María पर इसके mics है भाई उनकी भी काफी बढ़िया यहाँ पर build quality मिलती हैं lights के indication मिलती है posture mic के तो और और काफी बढ़िया मैं build quality देखने को मिलती है पर लिब इस mic के में features की बात तो भाई आपको मिलते हैं यहाँ पर इसके receiver से इसके mic की 30 meters की range and आपको मिलता है यहाँ पर 3 level noise cancellation तो भाई आप vlogging करते हैं तो आपके लिए बहुत best होने वाला है आपको मिलता है यहाँ पर reverb mode भाई गाने वाले पूरे मचे से गाओ आप तो पहले चलते हैं हम बाहर चेक करते हैं इसकी range and यहाँ पर noise cancellation कैसा काम करती है तो let's get started चलो भाई So guys आचुके हम बाहर जहाँ पर इस mic की हम यहाँ पर noise cancellation के feature को test कर पाएंगे तो भाई इसमें मिलते हैं मैं 3 level noise cancellation तो start करते हैं हमारे first level से आपने चेक करनी है कितनी noise आपको देखने को मिलती है इस वाले mic के अंदर यहाँ पर गाई यह रहा level 1 तो भाई आप बताओ मुझे कैसा noise cancellation का feature मतला level 1 पर आपको क्या output मिल रहा होगा तो अभी मैं जाता हूँ level 2 पर तो यहाँ पर गईद हम आ गए है इसका noise cancellation level 2 तो यहाँ पर बताओ आप कितनी noise cancellation और हुई है और आप सुन सकते हो बोज़ा noise है यहाँ पर और अब हम टेस्ट करते हैं इसकी noise cancellation level 3 तो यह रहा भाई इसका noise cancellation level 3 यहाँ पर आप बताओ अब कैसी noise भाई मुझे कैसी noise कम हुई कैसी हुई I think अच्छी होगी भाई मैं इसके record होने के बाद सुन पाऊंगा इसको तो अभी के लिए चलते हैं सुपोज अब चेक करते हैं इसका कितने distance तक यह wireless हमारा माइक वर्ट करता है तो भाई यह मेरा phone जिससे माइक लगा है मैं अपने friend को दे रहा हूं यह पकड़ ले भाई तो अब मैं दूर जा रहा हूं आप मुझे बताना कब तक आपको sound आ रही है तो भाई हम चलते हैं सा अनी दूर तक चलने वाला है जल्दी जाता हूं मैं दूर तो अभी बताओ आप sound आ रहा है कि नहीं आ रहा है बाकी वीडियो अच्छा लगे तो like करो subscribe करो share करो सब करो मैं काफी दूर तक आ चुका हूं and मुझे नहीं idea भाई के अभी sound आ रहा है कि नहीं आ रहा है तो अभ कि हम वापिस हो लेते हैं भई एक बर अभई यहां पर नहीं को आप mute भी कर सकते हैं अभी mute हो क्याके बात करो में reverb mode की तो आपको वह भी दिखा जटा ओगा मैं reverb mode कैसे इसका चलता है तो भाई जैकरा शेरा वलिदा तो भाई ऐसे इसका reverb mode भी आप यूज़ कर सकते हो मज़े लेने के लिए वेल गई तब बात आती है इस mic की इन सारी features को हमने कैसे activate करना तक इस दोनों mic के side में आपको मिलते है button जिससे आई सारे mode होने वाले है activate किस front में आपको मिलते है lightning जहां पर connectivity की reverb mode की battery की and mic mute की देखने को मिलती है हमें indication symbols तो भाई start करते है हमारी connectivity से कैसे जैसे कि आप इस mic को on करते हो अपने basically power button को hold करते है जैसे आप receiver लगाओगे किनेक्ट हो जाएगा अब बात आती है भाई हमारे noise cancellation के level की तो आपने कुछ नहीं करना simply आप जैसे मैं किनेक्ट होता है आपने button को दुबाना है एक बार तो इसकी connectivity light में आपको एक बार blink होती मिलेगी मतलब आप level 1 पे हो फिर से आप बटन दबाओगे एक बार दो बार blink मतलब आप level 2 पर फिर से एक बार बटन दबाओगया तो आपकी light जो तीन बार blink होगी कि इतनी जाप level 3 पे हो जाएगा किसी भी noise cancellation में मोड में नहीं रहेगा यहां बात आती है reverb mode की तो आपने यहां पर बनको तीन बार लगातार प्रेस करना है तो आप reverb mode में एंटर कर जोंग यहां बात आती है हमारे mute mode की तो आप पहुंच जाओगे यहां पर अपने mute mode में Spray यहां परना भाहि Weight है केस के यह few इन माइग को charged me इसको आपका केस को बहर हो सब्सक्रेइब है और वह भाहिऴ आपको यह कुंते हैं आपको इंटरू मिलता है कि उससे के छार्टक आपक oh तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन जाओ पाई कर लो अभी जैस मिलता हूँ आपको नेक्स किसी ऐसी वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई और हाँ गाइस ऑल्वेस किप योर बेस्ट